Hello दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। मेरा नाम AustinEndO है और इस वीडियो में मैं ये बताना चाहूँगा कि आप अपने ram यूसेज को गाइस कैसे कम करें। अभी रिसेंटली विंडोज़ का अपडेट आते तो रहता है, तो विंडोज़ का अपडेट के बाद मोस्टली ऐसा प्रॉब्लम होता है ना, तो ऐसे नॉर्मल यूज़ में भी ऐसा प्रॉब्लम आता है कि ram कंप्यूटर बहुत यूज़ करता है और भाई इतना ram यूज़ करता है कि पूरा ram का तेल ही निकल जाता है मानो, और उसके बाद कुछ दूसरा ब्राउज़र तक ओपन करने नहीं मिलता, ऐसा हालत ख़राब होता है। तो वही गाइस ये वीडियो में मैं बताऊंगा कि आप ram यूसेज को, अपने ram ना तो memory usage को कैसा आप कम करें, मतलब थोड़े हद ना तो ज़्यादा हद से तो कैसा कम करें। तो ये वीडियो में दो method है गाइस, तो मुझे अच्छे से फॉलो करना गाइस और अच्छे से सुन लेना मेरी बात, ठीक है। तो गाइस चलिए जाते हैं पहले method की ओर। पहले हम क्या करेंगे, पहले method के लिए स्टार्ट पे जाएंगे, स्टार्ट पे लेफ्ट क्लिक करो, फिर उसके बाद टाइप करो रेज एडिट, ऐसे R E G E D I T, ठीक है। अभी रेज एडिट करके इधर आ सकते हैं ना, तो रजिस्ट्री एडिटर, ये दोनों में से दोनों, दोनों अलग-अलग नाम है पर दोनों सेम ही मीन करते हैं। अगर ऐसा कुछ आए तो उस पर राइट क्लिक करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करो और येस पे दबाओ, परमिशन मांगे तो, ठीक है। रेज एडिट और रजिस्ट्री एडिटर दोनों सेम है, याद रखो गाइस। उसके बाद आप ऐसा कुछ दिखेगा आपका रजिस्ट्री एडिटर, ठीक है, ऐसा कुछ दिखेगा। तो आपको भी क्या करना है, एच की लोकल मशीन दिख रहा है, उस पर छोटा एरो दिख रहा है, ब्लू हो रहा है एरो, देखो ये ऐसा छोटा सा एरो है, उस पर दबा दीजिए तो ऐसा सब फोल्डर्स उसके नीचे आ जाएंगे, ठीक है। अभी, अ, एच की लोकल मशीन के पे दबाने के बाद आप देखिए वहाँ पे सिस्टम करके रहेगा, सिस्टम, तो सिस्टम पे वही एरो पे क्लिक कीजिए और, अ, सिस्टम पे दबाने के बाद आपको कंट्रोल सेट 001 करके मिलेगा, तो उस पर वो एरो पे दबा दीजिए और फिर सर्विसेज पे दबा दीजिए। उसके बाद, उसके बाद अभी सर्विसेज में आप देख सकते हैं कि बहुत सारे फाइल्स है, तो उसमें आपको एक फोल्डर सर्च करना है जिसका नाम है N D U, N D U, ये आपको फोल्डर सर्च मारना है। अभी आप, मैं भी दिखाता हूँ आपको कैसा सर्च मारना है। नीचे नीचे स्क्रॉल करो जब तक आपको एन के फोल्डर्स नहीं मिलते, और आपको यहाँ पे एन डी यू करके देखिए मैंने माउस पॉइंटर रखा है इधर एन डी यू, उस पर सिंगल क्लिक कीजिए एक बार। सिंगल क्लिक करने के बाद राइट पे आपको उसके फाइल्स मिल जाएंगे और आप देख सकते हैं कि स्टार्ट का फोल्डर है यहाँ पे, तो स्टार्ट पे आप डबल क्लिक कीजिए तो ऐसा कुछ ओपन होगा और यहाँ पे ना वैल्यू डेटा कुछ 2 रहेगा आपका, पहले से ही 2 पे रहेगा, तो उसको आपको सिंपली बैक स्पेस दबाना है और उसको 4 पे दबाना है, तो ऐसा कुछ दिखेगा 4, वैल्यू डेटा आपको 4 पे रखना है और उसके बाद आप ओके दबा दीजिए और ये बंद कर दीजिए और इसके बाद आप अपना कंप्यूटर रिस्टार्ट कीजिए। तो ये था गाइज आपका पहला method. अभी अगर रिस्टार्ट के बाद भी आपका कंप्यूटर में ज़्यादा बदलाव नहीं दिखता है तो उसके लिए आपके लिए फिर सेकेंड method है, ठीक है। तो अभी सेकेंड method मुझे में मुझे फॉलो कीजिएगा। अभी इसमें आपको सेकेंड method में क्या करना है, पहली बात तो आपको विंडोज़ की विंडोज़ की अपना और प्लस आर दोनों साथ में दबाना है। विंडोज़ की दबा के रखो ऐसे और आर दबाओ तो ऐसा रन, रन का ऐसा आ, ये पॉप आउट होएगा बाहर। आप रन और एक ऐसा निकाल सकते हैं कि आप स्टार्ट पे जाओ और रन पे दबाओ और फिर रन पे आप ऐसा लेफ्ट क्लिक करो तो ऐसा भी रन आता है। दो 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 टेक्निक है रन निकालने के। तो ऐसा रन आने के बाद आप यहाँ पे टाइप कीजिएगा services dot M S C, तो ऐसा कुछ दिखेगा guys, services dot M S C, S E R V I C E S dot M S C. तो स्पेलिंग आप बराबर डालिए और फिर ओके दबाइए। तो सर्विसेज दबाने के बाद ऐसा कुछ ओपन होएगा और ऐसा कुछ ओपन होने के बाद आपको फिर एक फाइल का नाम ढूंढना है, एक, एक, एक फाइल को ढूंढना है जिसका नाम है सुपर फेच ना तो एस वाई एस मेन। अभी गाइस मेरे, मेरे केस में अगर मैं नीचे ढूंढूंगा ना तो एस वाई एस मेन करके मिलेगा मुझे, पर आपके केस में सुपर फेच भी हो सकता है। मतलब ये मालूम है कैसा है गाइस, मतलब काम तो एक ही है इसका, पर इसका नाम दो दो, दो अलग अलग है। जैसे कि सुपर फेच भी हो सकता है ना तो एस वाई एस मेन आपके कंप्यूटर में अलग भी हो सकता है, आपके कंप्यूटर में सुपर फेच भी हो सकता है, पर मेरे केस में एस वाई एस मेन है। तो ऐसा देखो, और आपको अगर क्रॉस चेक भी करना है कि मैंने फाइल बराबर सिलेक्ट किया है कि नहीं, तो आप एक बार इस पर सिंगल क्लिक कीजिएगा, ऐसा रहेगा तो इस पर एक बार सिंगल क्लिक कीजिएगा एस वाई एस मेन ना तो आपकी सुपर फेच फाइल पे, ऐसा इसके ना, नाम के बदले में सुपर फेच भी रहेगा। तो एक सिंगल क्लिक कीजिए और डिस्क्रिप्शन में देखिए maintains and improve system performance over time, ऐसा अगर डिस्क्रिप्शन में दिया होगा तो आप समझ जाओ कि भाई सेम फाइल है, आपको पैनिक होने की कोई, आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस काम सेम है, बस नाम फाइल का अलग अलग है। तो अच्छा नोट अपने दिमाग में रखिए इस बात को, टेंशन नहीं लीजिए। तो एस वाई एस मेन ना तो सुपर फेच, तो उस पर राइट क्लिक कीजिए और आप स्टॉप पे दबाइए। यहाँ पे स्टॉप का ऑप्शन आपको क्लियर रहेगा, तो स्टॉप का ऑप्शन एक बार दबाइए तो वो एप्लीकेशन स्टॉप हो जाएगा, ठीक है। और स्टॉप दबाने के बाद मैंने ये इंग्लिश वीडियो में मेरा किया है स्टॉप, तो आपको अगर प्रूफ चाहिए मैंने स्टॉप दबाया तो वो आप इंग्लिश वीडियो मेरे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आपको इंग्लिश वीडियो देखना है तो। तो उसमें मैंने स्टॉप किया है और स्टॉप दबाने के बाद सिस्टम मेन स्टॉप हो जाएगा। और सिस्टम मेन स्टॉप ना तो आपको सुपर फेच जो स्टॉप होएगा उसके बाद आप डबल क्लिक कीजिए उस पर, डबल क्लिक करने के बाद फिर ऐसा कुछ आएगा और इसका ना आपको ऑटोमेटिक रहेगा, सब पहले से स्टार्टअप टाइप ऑटोमेटिक पे रहेगा, ठीक है। तो ऑटोमेटिक पे दबा के आपको डिसेबल्ड पे दबाना है और सिंपली अप्लाई एंड ओके दबा के फिर इसको बंद करना है और फिर हो गया गाइस। आपको फिर अपना कंप्यूटर रिस्टार्ट करना है। और फिर मैं आशा करता हूँ आपका थोड़ा जो ram यूसेज है थोड़ा हद ना तो ज़्यादा हद तक तो थोड़ा कम हो जाएगा ram यूसेज। तो मैं आशा करता हूँ गाइज आपको ये वीडियो थोड़ा सा तो हेल्प किया होगा गाइज। अगर आपको मेरी मेहनत इतनी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, वीडियो शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ ताकि उनको भी हेल्प मिल सके, और सब्सक्राइब कीजिएगा गाइज अगर आप मेरे चैनल में नए हैं, और बेल आइकन ज़रूर दबाना ताकि मैं ऐसे जब वीडियोस बनाता हूँ तो आपको पहला नोटिफिकेशन मिल सके। तो दोस्तों मिलता हूँ मेरे अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.